नमस्कार प्रशिक्षुओं, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने current heaven के यूट्यूब चैनल पर। आशा करते हैं आप बेहतरीन होंगे और अपनी स्टडी को भी कंटिन्यू रखे होंगे, चाहे आप यूपी टेट की तैयारी कर रहे हों या फिर आगामी सुपर टेट या फिर सी टेट या फिर किसी other exam, railway group D या फिर किसी भी आ, सेक्टर में आप एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। साथियों, आपको पता है कि अभी कुछ दिन पहले ही, कल या परसों तक आपके डीएलएड के सारे सेमेस्टर के रिजल्ट अनाउंसमेंट हुए हैं, जिसमें सभी अभ्यर्थी अपना रिजल्ट देख लिए होंगे और आशा करते हैं कि सभी लोग, बहुत सारे हमारे अभ्यर्थी जो बेहतर प्रदर्शन किए होंगे वो ज़रूर पास हुए होंगे। बहुत सारे अभ्यर्थी निराशा निराश भी हैं इस वजह से क्योंकि उनका बैक लग चुका है और काफ़ी ज़्यादा उनका क्वेश्चन भी है। तो हम पहले बता देते हैं आपको, आज आज दोपहर में 12 से 12 पीएम पर हम आपको लाइव आएंगे। आप सभी लोग अपना डाउट वहाँ पर ज़रूर प्रस्तुत करिएगा, उसमें लाइव डाउट हम आपका क्लियर करेंगे। देखिए, कुछ चीज़ें हैं जो अभी हम क्लियर कर देना चाहते हैं। प्रत्यावेदन कौन से प्रशिक्षु दे सकते हैं? प्रत्यावेदन केवल ऐसे प्रशिक्षु दे सकते हैं जिनका किसी एक सब्जेक्ट में, किसी एक सेमेस्टर के किसी एक सब्जेक्ट में बैक होगा, सिर्फ वही दे सकते हैं प्रत्यावेदन। अन्यथा कंडीशन में अगर आपका किसी एक सब्जेक्ट किसी एक सब्जेक्ट में बैक तो है ही तीन बार, मतलब तीन बार आप किसी एक सब्जेक्ट का एग्जाम दे लिए होंगे तो आपका प्रत्यावेदन देना ही जायज़ होगा, क्योंकि आपका कोई एग्जाम नहीं होगा उसके बाद, क्योंकि तीन बार ही केवल आपको चांस मिलता है किसी भी सब्जेक्ट के लिए डीएलएड में। अगर आप तीन बार एग्जाम दे लिए हों, एक बार फ्रेश और दो बार बैक, तो आपका एक तरह से वह एक तरह से मान लिया जाता है कि आपका डीएलएड खत्म हो गया। लेकिन आपके डायरेक्टर सर ने एक पहल शुरू किया है जिसमें कि उन्होंने साफ साफ कहा है कि हम ऐसे प्रशिक्षुओं को एक मौका ज़रूर देना चाहते हैं, देंगे भी, कि जैसे ऐसे प्रशिक्षु जिनका अब ये गारंटी नहीं उनका कि सारे प्रशिक्षुओं को, लेकिन हाँ कुछ प्रशिक्षुओं को ज़रूर मिलेगा। आप लोग अपना काम करेंगे, प्रत्यावेदन जमा करेंगे लखनऊ एस सी पर जाकर। लेकिन अभी सेकेंड सेमेस्टर वाले प्रशिक्षु या फिर ऐसे प्रशिक्षु नहीं जमा करेंगे जिनका किसी अदर सेमेस्टर में भी किसी एक सब्जेक्ट में या फिर सारे सेमेस्टर का पूरा का पूरा वो उनका पेपर भी बचा होगा, तो केवल वही प्रशिक्षु जमा करेंगे प्रत्यावेदन जो केवल एक सेमेस्टर के किसी एक सब्जेक्ट में बैक लेकर बैठे होंगे, चाहे वो जिस भी बैच के होंगे। तो यह बात क्लियर हो गया आपको, ठीक है। दूसरी तरफ अगर बात करें स्कूटनी के फॉर्म भरें या ना भरें, बहुत सारे प्रशिक्षुओं का डाउट है, सर मेरा एक नंबर से बैक है, सर दो नंबर से बैक है, सर तीन नंबर से बैक है, कि हमें स्कूटनी का फॉर्म भरना चाहिए कि नहीं भरना चाहिए। देखिए साथियों कि जो आपका स्कूटनी का जो रिजल्ट है बहुत ही भद्दा होता है, है ना। इसमें कोई गारंटी नहीं होती कि आप पास ही होंगे या फिर आप चाहे बहुत अच्छा प्रदर्शन किए हों, क्योंकि उसमें नो चेंज लिख कर आता है। बहुत सारे प्रशिक्षु अपनी कॉपी निकलवाना चाह रहे होंगे, हमें पता है। बहुत सारे अभ्यर्थी रीचेक करवाना चाह रहे होंगे, हमें पता है। लेकिन सारी चीज़ों का जो माध्यम है आपको स्कूटनी ही है। आप स्कूटनी के माध्यम से ही सब कुछ करवा सकते हैं। इसमें कोई गारंटी नहीं कि आपकी कॉपी आपके सामने ही खोली जाएगी, ठीक है। लेकिन बहुत ज़्यादा आप पहुंच वाले हों या फिर बहुत ज़्यादा आप थोड़ा सा स्ट्रगल करें तो आपको आपकी कॉपी मिल सकती है। ऐसी बात भी नहीं कि वो कॉपी आपकी आपके सामने नहीं चेक कर सकते, चेक कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा स्ट्रिक्टली उसमें आपके भी घाटा हो सकते हैं और आपका फ़ायदा भी हो सकता है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में हैं कि हमारी सारी कापियाँ मतलब बहुत गलत तरीके से चेक हुई हैं, हमारा आना चाहिए बीस नंबर, वो दिए हैं भैया ग्यारह नंबर, दस नंबर, तो ऐसे प्रशिक्षु जरूर खुलवा लें जिनका एक नंबर दो नंबर से बैक है, वह स्कूटनी के फॉर्म भी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। अंत कंडीशन में पिछली बार हंड्रेड परसेंट में से मात्र तीन परसेंट रिजल्ट आया था और काफ़ी ज़्यादा प्रशिक्षु फिर से बैक लगाए थे।
अब दूसरी तरफ बात करें यूपी टेट सी टेट कब आएगा, तो ध्यान से समझिएगा, UP TET C TET, C TET का डेट अनाउंसमेंट हो चुका है, मतलब कि आपके एग्जाम डेट 16 दिसंबर के बाद आपका एग्जाम होगा। और ऐसे प्रशिक्षु सारे हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे, आप यूपी टेट से ज़्यादा सी टेट पर अगर फोकस करते हैं तो आपके, आपको इसका बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, क्योंकि हमने यूपी टेट सी टेट में एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें यह आपको बताया गया है किसका कौन सा एग्जाम आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, आपकी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी होगी, आप ज़्यादा जल्द टीचर बनने की आपकी संभावना बढ़ जाती है। तो हमने बना, बनाया हुआ है, ये वीडियो आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में पड़ा होगा, आप ढूंढिएगा उस ज़रूर मिल जाएगा आपको, और उस चीज़ को आप देख सकते हैं यूपी टेट सी टेट में क्या अंतर है। देखिए दोनों का नोटिफिकेशन एक तरह से कह लीजिए कि कुछ ही दिन के अंतराल पे आ जाएगा, इसके लिए आपको लगना होगा। जैसे अगर हम अपनी बात करें तो हमने जब फर्स्ट टाइम सी टेट दिया था तो ना हम क्वालिफाई, मतलब हमारा क्वालिफिकेशन भी नहीं था, हमारा तो बी एड अब जाके क्लियर हुआ है, तो आ, समझ लीजिए हमारा क्वालिफिकेशन भी नहीं था, तब भी सी टेट में हमने 120 के आसपास हमने नंबर गेन किया था। हमने इसको शेयर भी किया था आपसे, आपने देखा भी होगा, ना क्वालिफिकेशन रहते हुए भी, मतलब कि एलिजिबिलिटी ना रहते हुए भी हमने जब उसको गेन किया, वो भी बिना पढ़े, मतलब कि कुछ नथिंग, मतलब कि कुछ चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें आती थी, हमने सी डी पी वगैरह कभी पढ़ा नहीं था, तो मतलब बहुत सारी चीज़ सी डी पी में तब भी हमने अठारह नंबर गेन किया था, अठारह उन्नीस नंबर गेन किया था, और सारे सब्जेक्ट में बहुत अच्छा गेन किया था। तो इस प्रकार से अगर आप लग कर लगन से देंगे तो वो चीज़ें क्लियर हो सकती हैं, ऐसी बात नहीं। उसके लिए हमने क्लास भी लगा दिया है, प्लेलिस्ट में आप आकर चेक कर सकते हैं। जिन भी प्रशिक्षु को, चाहे डी एल एड के प्रशिक्षु हो, चाहे यूपी टेट सी टेट तैयारी करने वाले प्रशिक्षु हैं, सारे सेमेस्टर के क्लास हमने प्लेलिस्ट में सजा रखा है। यूपी टेट सी टेट के भी क्लास हमने प्लेलिस्ट में सजा रखा है, आप देख सकते हैं, हर एक सब्जेक्ट को देख सकते हैं भाई, बहुत बेहतरीन तरीके से। प्रीवियस ईयर पेपर भी हमने करा दिया, आप देख सकते हैं। तो यूपी टेट सी टेट की जो नोटिफिकेशन का डेट है प्रशिक्षुओं, वो आपका लगभग कह लीजिए कि सोलह मतलब पंद्रह सितंबर के अराउंड आ सकता है, जुलाई अगस्त सितंबर, यानी कि अगस्त चल रहा है। मान लीजिए अगर, अगर वो फॉर्म भरने का डेट आपको एक महीने देते हैं, उसके एक महीने बाद आपका एग्जाम लेते हैं, तो मान के चलिए आप कि सितंबर, पंद्रह सितंबर तक उनको रिलीज कर देना चाहिए। यह ठोस इन्फॉर्मेशन नहीं है, ना ही यह ऑफिशियल डाटा, एक तरह से अनुभव जो कह रहा है उसके अनुसार हम बता रहे हैं। अन्यथा कंडीशन में अगर जो बच्चे कहते हैं सर यूपी टेट का जो एग्जाम होगा कब होगा, तो यूपी टेट का देखिए पिछले दशक में अगर हम देखें उठाकर तो आप खुद फील किए होंगे, अपने भाई बहन से पूछिए उस चीज़ को, आपको पता चलेगा, क्योंकि वह भी एक अनुभव ही देंगे आपको। उनके माध्यम से आपको पता चलेगा कि नवंबर में, नवंबर लास्ट तक आपके एग्जाम होते हैं यूपी टेट के। पिछली बार भी आपने देखा था ऐसा हुआ था, लेकिन कुछ कारणवश कैंसिल हो गया था, फिर से आपका जनवरी में जाकर एग्जाम हुआ था। तो सेम इस बार अगर ऐसा कुछ ना, खुदा न खास्ता कुछ ऐसा हो, भगवान न करें ऐसा कुछ हो, और आपके एग्जाम प्रॉपरली ढंग से बहुत बेहतरीन तरीके से कराया जा सके, तो आपका एग्जाम इस बार भी यूपी टेट का नवंबर लास्ट तक ही होगा। तो इसलिए आपको लगना होगा, जो प्रशिक्षु अभी अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट एग्जाम की, तो वो भी लगे रहे हैं अपने जोश के साथ, क्योंकि वही सारी चीज़ें मैच करती हैं। बस आपको थोड़ा सा यह लगता है कि ये यूपी टेट है या सी टेट है या अदर एग्जाम है, तो इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। बस एक दो सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जो आपको अलग से पढ़ने होते हैं, वो आप मात्र एक महीने में गेन कर सकते हैं। मस्त तरीके से लगे रहिए। अगर कोई डाउट हो जरूर जरूर कमेंट करिएगा। दुआ करिए कि सर के लाइफ में जो उथल पुथल अभी चल रहा है वह थोड़ा सा सही हो सके, क्योंकि आपकी दुआओं में बहुत शक्ति होती है और आपकी दुआ ज़रूर गॉड सुनेगा। धन्यवाद।